तो पिछले न्यूज़ में मैंने Xiaomi 13 series के ऊपर बात की थी एंड इसे चाइना में लॉन्च कर दिया गया है। एंड स्पेसिफिकेशन मैं लगभग बता चुका हूं, तो इस न्यूज़ में मैं आपको इसके प्राइस बताने वाला हूं। सबसे पहले Xiaomi 13 की मैं बात कर लूं तो इसमें टोटल 9 वेरिएंट को लॉन्च किया गया है, लेकिन जो 5 स्पेशल एडिशन को लॉन्च जो किया गया है वो केवल चाइनीज मार्केट में ही अवेलेबल होने वाला है। एंड 4 रेगुलर मॉडल दोनों ही फोन्स के लॉन्च किए गए हैं। इसके अलावा एंड मैं प्राइस की बात कर लूँ तो base variant eight G B RAM के साथ one twenty eight G B storage तकरीबन थ्री ट्रिपल नाइन युआन में लॉन्च किया गया है, जिसे अगर आप इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करते हो तो तकरीबन सैंतालीस हजार पाँच सौ के आसपास देखने को मिलता है। एंड इसमें इसके अलावा ट्वेल्व जी बी रैम के साथ five one two G B storage को भी लॉन्च किया गया है तकरीबन फोर ट्रिपल नाइन युआन में, जो कि तकरीबन इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करोगे तो साढ़े उनसठ हजार के प्राइस रेंज के आसपास होता है। इसके अलावा मैं Xiaomi 13 Pro की प्राइस की बात कर लूँ तो इसमें भी 4 वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं। Base variant eight G B RAM के साथ one twenty eight G B storage and उसका प्राइस भी तकरीबन फोर ट्रिपल नाइन युआन है, जो कि इंडियन रुपीज़ में होता है लगभग उनसठ हज़ार तीन सौ रुपीज़ के आसपास। एंड इसमें भी ट्वेल्व जी बी रैम के साथ five one two G B storage को लॉन्च किया गया है तकरीबन six two nine nine yuan में। एंड उसे इंडियन रुपीज़ में आप कन्वर्ट करोगे तो तकरीबन पचहत्तर हज़ार के प्राइस रेंज के आसपास होता है। तो Xiaomi 13 Pro का जो ट्वेल्व जी बी रैम वेरिएंट है वो थोड़ा सा महंगा भी है। एंड इसमें मैं स्पेसिफिकेशन की बात कर लूँ तो इसमें भी I P sixty eight की रेटिंग, साथ में अड़तालीस सौ बीस एम एच की बैटरी एंड वन ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। साथ में इसमें 50 वाट का वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट भी दिया गया है। इसके अलावा मैं कैमरा की बात कर ही रहा हूं तो Xiaomi 13 के अंदर भी ट्रिपल ईयर कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है, लेकिन उसके अंदर जो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर है उसमें सोनी का I M X eight hundred sensor देखने को मिलता है। वहीं पर मैं 13 Pro की बात कर लूँ तो उसमें 50 मेगापिक्सल का सोनी का I M X nine eight nine sensor देखने को मिलता है, जो कि वन इंच सेंसर है। एंड इसके अलावा 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड साथ में 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी दिया गया है। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि Xiaomi 13 series के साथ Xiaomi के कई और डिवाइस भी लॉन्च होने वाले हैं, जैसे xiaomi watch s2 भी लॉन्च हुआ है एंड इसमें भी दो दो वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं, 42 mm साइज की एंड 46 mm साइज की। 46 mm साइज की मैं प्राइस की बात कर लूँ तो तकरीबन 10991 में लॉन्च किया गया है, यानी लगभग तेरह हजार पचास रुपए के आसपास। एंड इसके अलावा Xiaomi Mix Fold 2 का एक नया कलर वेरिएंट को भी लॉन्च किया गया है। एंड uh, साथ में बाकी अदर गैजेट्स की मैं बात कर ही रहा हूं तो Xiaomi Buds 4 को भी लॉन्च किया गया है तकरीबन सिक्स डबल नाइन वन में। इसे आप इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करते हो तो तकरीबन साढ़े आठ हजार के प्राइस के आसपास होता है। इसके अलावा Xiaomi ने एक नया राउटर भी लॉन्च किया है जो कि 10 गीगाबिट राउटर है एंड इसकी प्राइस तकरीबन सेवनटीन डबल नाइन युआन है।
एंड इसे इंडियन रुपीज में आप अगर आप कन्वर्ट करते हो तो तकरीबन साढ़े इक्कीस हजार के प्राइस रेंज के आसपास होता है। तो Xiaomi 13 series तो लॉन्च हुआ ही है, लेकिन उसके अलावा कई और Xiaomi के डिवाइस भी लॉन्च किया गया है। एंड मैंने तीन चार डिवाइस को ही इस टेक न्यूज में रखा है, नहीं तो टेक न्यूज और भी बड़ा हो सकता है। वैसे आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि Xiaomi 13 Pro का प्राइस आपको कैसा लगा। अगली न्यूज में बात कर लूं तो वो इन्फिनिक्स की तरफ से निकल के आ रही है। अभी एक दो मंथ पहले ही ग्लोबल मार्केट में Infinix Zero Ultra 5G को लॉन्च किया गया था एंड अब यह इंडिया में भी बहुत जल्दी आने वाला है एंड इसकी भी लॉन्च डेट कंफर्म हो गई है। दिसंबर 20 को यह इंडिया में लॉन्च होगा एंड यह जो फोन है वो 180 वाट थंडर चार्जिंग सपोर्ट के साथ लॉन्च किया जाएगा। साथ में 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। तो देखते हैं कि इंडिया में यह किस प्राइस रेंज में लॉन्च होता है। एंड इन्फिनिक्स की तरफ से यह एक पहला स्मार्टफोन होगा जिसके अंदर 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर आपको इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हुए दिखने वाला है। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की कौन सी टेक न्यूज आपको सबसे ज्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ में अच्छा लगे तो एक लाइक करना मत भूलना। एंड जो लोग भी रेगुलर टेक न्यूज को देखते हो तो जरूर से लाइक कर दिया करो, क्योंकि चैनल का जो रीच है वो काफी कम है। एंड अगर आप वीडियोस को लाइक करोगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर करोगे तो और भी ज्यादा ऑडियंस के पास पहुंच पाएगा, ठीक है। साथ में आप लोग मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पर ही फॉलो कर सकते हो, उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट नीचे अपना फीडबैक जरूर दे के जाना, ठीक है। तो इस टेक्निक में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक्निक में, तब तक के लिए stay safe and bye bye.